Hello everyone, this is Anjali और स्वागत है आपका मेरे channel Learn with anjali में। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम जानेंगे atmosphere के बारे में, यानी कि, अ, structure and composition of atmosphere, कि जो एक्चुअली जो atmosphere है वो क्या है, वो, अ, किससे मिलके बना है, यानी उसका कंपोजिशन क्या है और उसका स्ट्रक्चर कैसा है। So let's get started in this vedio. थोड़ा सा हम atmosphere के बारे में जान लेते हैं। If we talk about atmosphere, तो atmosphere बेसिकली एक एनवलप है, एक ब्लैंकेट है। किसकी ब्लैंकेट है? गैसेस की। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि एनवलप जो ब्लैंकेट है या जो एनवलप है हमारी अर्थ के चारों तरफ गैसेस का जो एक तरीके से चादर टाइप है उसे बोलते हैं हम atmosphere. वही है हमारा atmosphere. अच्छा, जब हम atmosphere की बात करते हैं तो इसमें जो वर्ड एटमोस, एटमोस है, एटमोस, एटमोस जो वर्ड है it is actually refers to air. अब हमारा स्फेयर जो आता है, स्फेयर मतलब एरिया, यानी कि अर्थ का वो एरिया जहाँ पे air है। अर्थ के चारों तरफ आप देखते हैं कि हम सांस लेते हैं, तो हम सांस लेते हैं, हवा ह-, हम एक तरीके से इनहेल करते हैं, तो कहाँ से आती है वो हवा? हम ऐसा थोड़ी है कि वाटर के अंदर जाके सांस लेते हैं, नहीं ना। तो बेसिकली हमारे चारों तरफ जो, अ, एरिया है वो हवा से घिरा हुआ है। सो अर्थ के चारों तरफ जो गैसेस का जो एनवलप है, गैसेस की जो ब्लैंकेट है, गैसेस जो है बेसिकली उस पूरे स्फेयर को, उस पूरे air का जो एनवलप है उसको हमने atmosphere का नाम दिया है। ठीक है, अब atmosphere जो होता है वो अर्थ के पास होता है, है ना, क्योंकि अर्थ पे हम सभी रहते हैं और हम सांस लेते हैं तो हम air का यूज़ करते हैं बेसिकली। सो क्वेश्चन यहाँ पे ये उठता है, क्वेश्चन यहाँ पे ये उठता है कि यार, अ, जब हम कोई चीज़ ऊपर फेंकते हैं, मीन्स जो atmosphere है वो अगर अर्थ के चारों तरफ एक तरीके से सराउंडेड है, तो वो अर्थ के ऊपर जब है तो अर्थ के ऊपर से उड़ क्यों नहीं जाता, क्योंकि हवा तो उड़ जाती है ना, तो होल्ड कैसे हो रखा है हमारी अर्थ के चारों तरफ? वो उड़ के, अ, जुपिटर पे क्यों नहीं चला जाता, वो उड़ के प्लूटो या यूरेनस पे क्यों नहीं चला जाता है, किसी और प्लैनेट पे क्यों नहीं चला जाता है? वो अर्थ के चारों तरफ कैसे होल्ड किया हुआ है? वो जो ब्लैंकेट है जो अर्थ के चारों तरफ है, ये, ये वाली, ये किस तरीके से अर्थ के चारों तरफ होल्ड की हुई है, किस तरीके से पकड़ी हुई है, किसने पकड़ी है इसको? अच्छा, आपने देखा होगा कि जब हम कोई चीज़ ऊपर फेंकते हैं तो it get back, back to us, वापस से वो हम तक आ जाती है। क्यों? क्योंकि अर्थ की एक ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, गुरुत्वाकर्षण जिसे हम बोलते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल जिसे बोलते हैं। तो अर्थ का अपना एक ग्रेविटेशनल फोर्स होता है जिसकी वजह से अर्थ सारी चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है, है ना। तो उस फोर, वो फोर्स इतना पावरफुल है, वो फोर्स इतना स्ट्रोंग है कि सा-, सारी चीज़ें अर्थ की तरफ खींची चली आती हैं। तो सेम वही चीज़ अप्लाई होती है atmosphere के ऊपर भी। तो यानी कि हमारा जो atmosphere है It is held near the earth surface of the planet by gravitational attraction, यानी अर्थ का जो गुरुत्वाकर्षण बल या ग्रेविटेशनल फोर्स या ग्रेविटी जो भी आप बोलते हैं उसकी वजह से, यानी कि उसने एक तरीके से होल्ड किया हुआ है, उसने एक तरीके से पकड़ा हुआ है किसको, atmosphere को, ताकि atmosphere अर्थ पर ही रहे, अर्थ के चारों तरफ ही रहे और हवा हमें मिलती रहे, ऑक्सीजन हमें मिलती रहे, नाइट्रोजन प्लांट्स को मिलती रहे और जो भी हमारी रिक्वायरमेंट्स है वो पूरी होती रहे। तो अर्थ के ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन फोर्स ने इसको एक तरीके से अर्थ के चारों तरफ होल्ड किया हुआ है, ठीक है। Now moving on to if we talk about how we measure the pressure of air, मतलब कि air जो है उसका प्रेशर, उसका दबाव कितना है, कितना दबाव पड़ता है अर्थ क्रस्ट पे या अर्थ पे रहने वाले लोगों पर air का, तो वो हम मेजर करते हैं एक इंस्ट्रूमेंट से जिसका नाम है बैरोमीटर। सो बैरोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है जिसकी मदद से हम air प्रेशर को मेजर करते हैं। तो whenever question is being asked from you कि कहाँ से हम या किस इंस्ट्रूमेंट से हम air प्रेशर को मेजर करते हैं, तो उसका नाम है बैरोमीटर। अच्छा, एनीमोमीटर भी एक आता है। एनीमोमीटर बेसिकली air डायरेक्शन बताता है, आई थिंक कमेंट में बताएंगे कि air डायरेक्शन ही बताता है। जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि एनीमोमीटर डायरेक्शन को बताता है और बैरोमीटर से हम air प्रेशर मेजर करते हैं। Okay, now moving on to next. अब हमारे पास जो atmosphere, अगर हम atmosphere की बात करें तो atmosphere में हम बात करेंगे आगे लेयर्स की, कि uh, काफ़ी सारी लेयर्स हमारे atmosphere में होती है। अब atmosphere और आउटर स्पेस जब है, इसको क्वेश्चन को या इस स्लाइड को थोड़ा मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगी, अभी हम आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं कंपोजिशन की। अच्छा, कंपोजिशन का मतलब क्या होता है? कंपोजिशन इज बेसिकली कि किससे कॉन्स्टिट्यूट होके वो बना है या किससे कंसिस्ट होके वो बना है atmosphere, किससे मिलके atmosphere बना है, atmosphere में क्या-क्या चीज़ें हैं जिनसे मिलके atmosphere बना है। That is composition of air या composition of atmosphere. Okay, if we talk about composition, तो atmosphere की हम बात कर रहे हैं ना, और हमने ये भी बताया है कि एनवलप ऑफ air है या ब्लैंकेट ऑफ air है, तो बेसिकली air होगी, है ना। अब वहाँ पे जाके ऐसा होता नहीं कि गोल्ड मिलेगा आपको atmosphere में या सिल्वर और प्लेटिनम मिलेगा, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, वहाँ पे air मिलेंगी। तो कौन कौन सी air से मिलके मेनली कंपोजिशन या atmosphere बना है, तो एक बार हम देख लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो हमारे atmosphere में पाई जाती है, which is very much important also, वो है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन हमारे atmosphere में 78% यानी सबसे ज़्यादा अमाउंट में, सबसे ज़्यादा मात्रा में atmosphere में जो गैस मिलती है उसका नाम है नाइट्रोजन, जिसका फॉर्मूला होता है एन टू। नेक्स्ट स्लाइड में आपको फॉर्मूला और परसेंटेज अमाउंट भी मिल जाएगी, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा गैस जो होती है वो होती है नाइट्रोजन। अच्छा, यूजुअली लोगों को लगता है कि यार हम ऑक्सीजन लेते हैं ना, ऑक्सीजन इंटेक करते हैं, ऑक्सीजन इनहेल करते हैं, सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन ही होगी। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, सबसे ज़्यादा हमारे atmosphere में नाइट्रोजन होती है, ठीक है। उसके बाद जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी गैस है, जिसके वजह से हम सस्टेन कर पाते हैं, जिसकी वजह से हम सांस लेते हैं, जिसकी वजह से ब्रीदिंग होती है, तो वो है हमारी 21% ऑक्सीजन, मतलब twenty point nine five something कुछ है। तो ओवरऑल अगर हम राउंड ऑफ करके ले तो 21%, मतलब कि 78% नाइट्रोजन, 21% हो गया हमारा ऑक्सीजन, टोटल होता है 100%। तो कितना हुआ अभी, ये हमारा हुआ है 99%, तो 1% अभी भी बचा हुआ है। तो, अ, atmosphere के 1% में जो गैसेज होती हैं वो होती है कार्बन डाइऑक्साइड और अदर गैसेज। अच्छा, वो अदर कौन सी है फिर, तो अदर हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। ओके, यहाँ पे आपको कॉन्स्टिट्यूएंट और फॉर्मूले के साथ चीज़ें मिल गई हैं। ये देखिए, सबसे ज़्यादा जैसे मैंने बताया एन टू यानी कि नाइट्रोजन होती है विच इज़ 78%। नेक्स्ट है हमारा ऑक्सीजन विच इज़ 20.95%, जैसे मैंने बताया था आपको राउंड ऑफ करके हमने लिया है तो हम बोलते हैं 21% ऑक्सीजन है। ओके, फिर होती है हमारी नेक्स्ट जो सबसे ज़्यादा गैस होती है यानी कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिया जाता है N T A U G C NET में कि, अ, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा ऑप्शन में आपको दिया होगा आर्गन, कार्बन डाइऑक्साइड, नियोन और हीलियम। तो नेक्स्ट सबसे ज़्यादा गैस कौन सी होती है? तो नेक्स्ट सबसे ज़्यादा गैस जो, अ, होती है, अ, गलती मत कर देना, यूजुअली लोगों को लगता है कार्बन डाइऑक्साइड होगी, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होती। नेक्स्ट जो होती है वो होती है आर्गन, ठीक है। तो 0.93% आर्गन होती है। देन हमारी होती है 0.036% कार्बन डाइऑक्साइड, देन नियोन, हीलियम और बाकी अदर गैसेस जैसे मैंने बताया कि 1% में काफ़ी सारी गैसेस हैं, अदर लिखा हुआ था तो उसमें हमारी हीलियम, क्रिप्टन, जीनोन और हाइड्रोजन। हाइड्रोजन से आप, आपको पता ही है हाइड्रोजन। अच्छा, जीनोन, क्रिप्टन, नियोन, अ, और आर्गन, इनसे शायद आप अनभिज्ञ होंगे, <laughs> आई होप सो, पर कोई बात नहीं, अगर आपको पता है तो वेल एंड गुड, नहीं पता है तो आई विल एक्सप्लेन। देखो, आर्गन, नियोन, हीलियम, अ, क्रिप्टन और जीनोन, ये सारी जो गैसेज हैं इनको आप इनर्ट गैसेज बोलते हो। इनर्ट गैसेज मतलब कि इनकी जो वैलेंस शेल होती है वो कंप्लीटली फिल्ड होती है, मतलब फिलहाल के लिए आप समझो कि अनरिएक्टिव गैसेज होती हैं और, अ, इनर्ट गैसेज इनको बोला जाता है, ठीक है। तो ये टेबल आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। तो अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। Now moving on to next slide. Okay, अच्छा, यहाँ पे व्हेन यू लुक अप, जब आप आसमान में देखते हो तो आपको क्या दिखता है? ऑब्वियस सी बात है, हवा तो आपको दिखेगी नहीं ना। Atmosphere is a blanket ना, वो आपको फील होती है, दिखेगी नहीं। आपको क्या दिखता है? या तो स्टार्स या तो ब्लू स्काई, या तो स्टार्स या तो ब्लू स्काई। रात में है तो स्टार्स या मून, और अगर दिन में है तो ब्लू स्काई, ठीक है। ओके, अच्छा, तो फिर atmosphere कहाँ है? Atmosphere क्या ऐसा ही है? क्या सिर्फ हवा है atmosphere में? क्या सिर्फ यही सारी गैसेज हैं? क्या यहीं पे आके atmosphere खत्म हो जाता है? नहीं, एक्चुअली जितना हम atmosphere को समझ पा रहे हैं ना, atmosphere उससे कहीं ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, उससे कहीं ज़्यादा जटिल है एक्चुअली। तो जानते हैं अभी कि atmosphere की लेयर्स भी होती हैं, है ना, कि जो atmosphere है ना पूरा, वो एनवेलप ऑफ जो गैसेज है वो डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स में बटा हुआ है। अब हम उस लेयर्स के बारे में बात करेंगे।
अच्छा, मेन मेन जो है atmosphere की पाँच लेयर्स होती है, मतलब मेन क्या पाँच ही लेयर होती हैं atmosphere, पाँच लेयर होती है atmosphere की। अ, अगर हम एक तरीके से अर्थ सरफेस से देखें या अर्थ से अगर हम देखें तो ट्रोपोस्फेयर, देन उसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर, फिर mesosphere, thermosphere and then exosphere. अच्छा, एक्सोस्फेयर के बाद क्या? एक्सोस्फेयर के बाद हमारा आ जाता है आउटर स्पेस। आउटर स्पेस जिसे आप ब्रह्मांड बोलते हो या जिसे आप बोलते हो कि ब्लैक है कम्प्लीटली, है ना, तो वो atmosphere के बाद जो भी चीज़ें हैं वो हमारे एक्सोस्फेयर में हमने काउंट कर दिया। उसमें हमारे प्लैनेट्स आ जाएँगे, सारे के सारे प्लैनेट एक्सोस्फेयर के बाहर हैं, यानी हमारे atmosphere के बाहर हैं, सारी गैलेक्सीज और सारी जो चीज़ें हैं वो आउटर स्पेस में है, ठीक है, जिसे आप स्पेस बोलते हो, ब्रह्मांड बोलते हो, कॉस्मोस बोलते हो, जो भी चीज़ें हैं जिसे आप आउटर स्पेस बोलते हो, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि एक स्लाइड है जिसका मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगी, अभी शायद उसका टाइम आ चुका है, ये वाली। तो there is no boundary between the atmosphere and outer space, the atmosphere get less dense and denser until it blend into the outer space. अच्छा, तो ये बताइए कि जब हमारी एक्सोस्फेयर आ जाएगी तो क्या हमें पता चल जाएगा कि अच्छा ये एक्सोस्फेयर, अच्छा यहाँ पे तो दीवार लग गई ना अभी, यानी कि हमारी जो atmosphere की लेयर है वो अलग और बीच में दीवार और आउटर स्पेस अलग। नहीं, ऐसा नहीं होता। मतलब कहने का मेरा मतलब है कि जो हमारा atmosphere है, पहले कौन सी लेयर होगी? Troposphere, then stratosphere, then mesosphere, then thermosphere, then exosphere, फिर उसके बाद आता है हमारा आउटर स्पेस। तो क्या बीच में कोई बाउंड्री होती है? नहीं, बीच में कोई बाउंड्री नहीं होती। हमारा ऐसा नहीं है कि आपको एक फिक्स पता होगा कि यहाँ पे हमारा atmosphere खत्म हो रहा है, यहाँ पे हमारी एक्सोस्फेयर खत्म हो रही है और देन अब आउटर स्पेस स्टार्ट हो गया है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो यानी कि यही चीज़ बोली गई है कि देयर इज़ नो बाउंड्री, यहाँ पे कोई बाउंड्री नहीं होती है आउटर स्पेस में, अ, और atmosphere के बीच कोई भी बाउंड्री नहीं होती है। और it get denser and less denser. अब होता क्या है कि हमारे जो atmosphere में जो air होती है ना, वो डेंस, कम डेंस होती जाती है, मतलब कि वो हल्की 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 होती जाती है air, और फिर धीरे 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 करके वो जो एनवलप था, वो जो ब्लैंकेट थी air की, वो ख़त्म हो जाती है। ख़त्म हो गई, अब धीरे धीरे वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी, यानी कि atmosphere ख़त्म हो जाएगा और अब हमारा क्या स्टार्ट हो गया, आउटर स्पेस। तो यू कैन नॉट से कि वहाँ पे एक फिक्स्ड या कोई डिस्टिंक्ट या शार्प बाउंड्री है, ऐसा कुछ भी नहीं है। There is no sharp boundary, there is no distinct boundary, there is no fixed boundary. Actually हमारा जो atmosphere है वो कम डेंस होता रहता है, यानी कि वो हल्का हल्का होता रहता है, हमारी जो air है वो फेड अवे होती रहती है और हमारा आउटर स्पेस स्टार्ट हो जाता है। आउटर स्पेस में कोई भी पार्टिकल नहीं होते, वहाँ पे कोई भी atmosphere नहीं होता है और आउटर स्पेस में हमारा कोई भी air नहीं होती है। तो यानी कि हमारी air धीरे धीरे ख़त्म होती रहती है एक्सोस्फेयर में जाके, और धीरे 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 कर जब वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी तो हमारा आउटर स्पेस स्टार्ट हो जाएगा। ये है कहने का मतलब इसका। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा।
अच्छा, इसमें एक चीज़ बोली है कि less dense and denser until it blend into the outer space, outer space, मतलब कि वो धीरे धीरे कम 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 होती जाती है, खत्म होती जाती है air, और धीरे धीरे वो क्या हो जाते हैं, ब्लेंड यानी मिल जाते हैं आउटर स्पेस में। मतलब कि अब धीरे धीरे खत्म हुई, एक पॉइंट हुआ कि वो कंप्लीटली खत्म हो गया और अब आउटर स्पेस स्टार्ट हो गया। तो there is no distinct boundary, बस ये ध्यान रखना है। Okay, now moving on to, um, next slide. Layers of atmosphere की हमने बात कर ली है, थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं। एक्चुअली जो लेयर्स ऑफ atmosphere है ना, वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूजीसी नेट पर्सपेक्टिव से भी, और अगर आपको जनरली ये टॉपिक जानना है तो उसके पर्सपेक्टिव से भी। तो I was thinking मैं इस पर एक अलग से वीडियो बना देती हूँ और अच्छे से सारी की सारी लेयर्स आपको बता देती हूँ, और कि कितनी डिस्टेंस होती है, किस तरीके से टेम्परेचर में वेरिएशन आता है, यूज़ क्या-क्या होता है डिफरेंट लेयर के, क्या किस तरीके से वो हमें हेल्प करती है डिफरेंट लेयर atmosphere की, और ओवरऑल फिर हमें atmosphere कैसे हेल्प करता है या किस तरीके से, अम, अर्थ के टेम्परेचर को रेगुलेट करके रखता है। अच्छा देखो यहाँ पे सबसे पहली जो लेयर होती है वो होती है एटमोस-, ट्रोपोस्फेयर। अच्छा, ट्रोपोस्फेयर की अगर हम एक तरीके से हाइट देखें तो अर्थ सरफेस से इसकी हाइट होती है लगभग, अ, 10 से 12 किलोमीटर। आप मान सकते हो 10 से 12 किलोमीटर ऊपर तक जो हवा का जो एक तरीके से ब्लैंकेट है उस लेयर को हमने ट्रोपोस्फेयर बोला है, ठीक है। अच्छा, ये है जो सारी लेयर है ना, ये सारी लेयर atmosphere की ही है, ये कंफ्यूज मत होना ना कि ये कि अलग से ट्रोपोस्फेयर है फिर अलग से मीजोस्फेयर, नहीं नहीं, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere, total मिला के पूरा क्या है, atmosphere, ठीक है। ये सारी लेयर्स हैं। तो लगभग अर्थ सरफेस से twelve to, um, thirteen, uh, ten to thirteen, twelve kilometre तक हमारी क्या है, ट्रोपोस्फेयर। देन उसके बाद अगर अर्थ सरफेस से हम देखें तो लगभग अब ट्रोपोस्फेयर खत्म हुई, ठीक है, उसके बाद हमारी ex-, अ, स्ट्रेटोस्फेयर स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, 50 किलोमीटर तक वो होगी। फिर नेक्स्ट हमारी स्टार्ट हो जाते हैं मीजोस्फेयर। मीजो का मतलब मिडल, बीच में होगी ये लेयर, मीजोस्फेयर, ठीक। अब ये होती है हमारी 80 टू 90 किलोमीटर तक। देन हमारी थर्मोस्फेयर, ये सबसे ऊपर जाके है, ये हो गई हमारी 800 किलोमीटर तक, ये थर्मोस्फेयर है। देन लास्ट में, सबसे लास्ट में जाके हमारी जो, अ, लेयर आती है वो, जो कि अर्थ सरफेस से अगर हम मेजर करें तो 3000 या 5000 किलोमीटर ऊपर एक्सोस्फेयर एग्जिस्ट करती है। और ये लेयर धीरे धीरे इसमें air कम होते जाती है और लास्ट में किसमें मिल जाती है, आउटर स्पेस में, ठीक है। तो लगभग इसकी बाउंड्री ये है, ठीक है। अच्छा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोई फिक्स बाउंड्री नहीं होती है कि यहाँ पे atmosphere खत्म हो रहा है और आउटर स्पेस स्टार्ट हो रहा है, तो इसलिए एक्सोस्फेयर की कोई फिक्स बाउंड्री नहीं है कि यहाँ पे जाके ख़त्म हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो आई होप आपको लेयर्स के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा। तो 5 हमारी atmosphere की लेयर होती है। If you want to know more about these layers, what are the, what are their uses, temperature variation कैसे होता है, क्या-क्या, uh, इन अलग-अलग लेयर्स की एक्चुअली क्या-क्या प्रॉपर्टी है, किस वजह से ये अलग है और इन लेयर्स में क्या होता है, तो उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी। आई होप वो चीज़ आपको हेल्प करेगी।
और आई होप कि मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। थैंक यू। और हाँ, बस ये फाइनल हो गया अभी, और इसमें कुछ नहीं है। और मैं सोच रही हूँ कि मैं जो लेयर्स हैं इनके ऊपर नेक्स्ट अलग से वीडियो बनाऊँ, क्योंकि ये लेंथी टॉपिक हो जाएगा थोड़ा सा। हम्म, हाँ, तो thermosphere, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere, ये इनके बारे में आपको पता चल गया है। और अभी इसमें कुछ भी नहीं है बताने के लिए। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको मेरा कंटेंट समझ आया होगा। और जो चीज़ें आपको क्लियर नहीं है या जो भी आपको लगता है कि कुछ पार्ट मिसिंग है, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। और अगर मुझे कुछ अपना वे चेंज करना है या कुछ भी अगर आपको लगता है कि तरीका चेंज होना चाहिए या कुछ और ऐड होना चाहिए, तो प्लीज़ मुझे इम्प्रूव करने में मेरी हेल्प कीजिए और do let me know in my comment section. Thank you.